मुगलों में उत्तराधिकार का कोई निश्चित नियम नहीं था। प्रत्येक मुगल बादशाह की मृत्यु होने पर उसके पुत्रों में उत्तराधिकार का संघर्ष आरंभ हो जाता था और इस संघर्ष में जो भी शहजादा विजयी होता था वही मुगल सिंहासन पर आसीन हो जाता था। शाहजहां और औरंगजेब ने भी इसी मार्ग पर चलकर अपने भाइयों को मारकर साम्राज्य पर अधिकार किया था। औरंगजेब के पुत्रों ने भी इसी मार्ग का अनुसरण किया। उसके सबसे बड़े पुत्र मुअज्जम ने अपने भाइयों को परास्त कर बहादुर शाह प्रथम के नाम से साम्राज्य पर अधिकार कर लिया। उसने अपनी नीति से राजपूतों, सिखों और मराठों को अपना दुश्मन बना लिया। फिर भी उसके समय में मुगल साम्राज्य की एकता कायम रही। बहादुर शाह की मृत्यु के बाद ईरानी अमीर दल के नेता और सेना नायक जुल्फिकार खां की सहायता से जहांदार शाह उत्तराधिकार संघर्ष में अपने भाइयों को परास्त करने में सफल रहा, लेकिन वह 10 माह से अधिक राज्य नहीं कर पाया। इसी बीच अमीरों के दूसरे गुट ने, जिसका नेतृत्व दो सैयद भाई कर रहे थे, ने जहांदार शाह के मृत भाई अजीम उल शान के पुत्र फर्रुख सियर को बादशाह बनाया। अब फर्रुख सियर और सैयद भाइयों में सत्ता के लिए खुलकर संघर्ष हुआ। फर्रुख सैयद ने योजना बनाकर सैयद भाइयों से मुक्त होने का प्रयास किया, परंतु सैयद भाइयों ने मराठों के सहयोग से उसे मार डाला। इसके बाद सैयदों ने 1719 में एक ही वर्ष में 3 बादशाह बनाए, रफ़ी उद्दरजात, रफ़ी उद दौला और मुहम्मद शाह। इनमें मुहम्मद शाह 1748 तक राज्य करता रहा। उसी के समय में 1739 ईस्वी में नादिर शाह का आक्रमण हुआ। वापसी में नादिर शाह लगभग 15 करोड़ की धन संपदा ले गया, जिसमें कोहिनूर हीरा और शाहजहां का तख्ते ताउस भी सम्मिलित था। नादिर शाह के आक्रमण से मुगल साम्राज्य की प्रतिष्ठा को गहरा आघात लगा। मुहम्मद शाह के पश्चात अहमद शाह और आलमगीर द्वितीय ने क्रमशः शासन किया, परंतु दोनों में से किसी में भी इतना सामर्थ्य नहीं था कि साम्राज्य के पतन को रोक सके। उत्तर मुगलों के समय अमीरों के षड्यंत्र के कारण मुगलों की केंद्रीय सत्ता अत्यधिक कमजोर हो गई थी। ऐसे समय में सभी शक्तियों ने बहती गंगा में हाथ धोने का प्रयास किया। अनेक महत्वाकांक्षी सामंतों और सूबेदारों ने अर्ध स्वतंत्र राज्यों की स्थापना करना प्रारंभ कर दिया। ये लोग दिल्ली के बादशाह के प्रति नाम मात्र की निष्ठा रखते थे। इनमें से कुछ का उदय मुगल प्रांतों के सूबेदारों द्वारा स्वयं सत्ता का दावा करने के कारण हुआ और अन्य शक्तियां मुगल सत्ता के प्रति बगावत का परिणाम थी। मुगल सम्राट बहादुर शाह की मृत्यु के बाद अनेक छोटे बड़े क्षेत्रीय राज्यों का उदय हुआ। इनमें से कुछ राज्यों के संस्थापक तो इतने चतुर निकले कि अपना पृथक अस्तित्व प्राप्त करने के बाद भी मुगल साम्राज्य के अंतर्गत रहने की घोषणा करते रहे और इस प्रकार धीरे धीरे मुगल साम्राज्य का पतन हो गया। दोस्तों, औरंगजेब ने अपने जीवन काल में अपने साम्राज्य को बहुत विकसित किया, लेकिन उसका कोई भी उत्तराधिकारी उस साम्राज्य को बचा न सका। धूल की रेत की तरह सभी क्षेत्र एक एक करके उनके हाथों से फिसलते चले गए और एक समय ऐसा आया कि मुगल केवल नाम के ही रह गए थे और उनका साम्राज्य दिल्ली की कुछ गलियों तक ही सिमट कर रह गया था। शायद इसलिए ही कहा जाता है कि अगर बेटा लायक हो तो बाप का नाम खाक से भी ताज तक उठा सकता है, और अगर बेटा नालायक निकल जाए तो बाप का नाम ताज से खाक में मिला देता है। तो दोस्तों, औरंगजेब के उत्तराधिकारियों के बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताएं। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप Surya talk चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।